Hello friends, welcome back to again of YouTube channel Seekh Kar Sikhate Raho। मैं आपके साथ हूँ बरखा। सो आज की वीडियो में हम बात करेंगे previous question paper के बारे में, ठीक है। जो भी आपका नेमो पेपर है वो क्या administration and public policy concept and theory के बारे में बात करेंगे। BA programme fifth fifth semester का पेपर है। तो यहाँ पे अगर हम फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है हमारे कि देखिए, जो लोक प्रशासन के अर्थ और विषय वस्तु विषय क्षेत्र की विवेचना कीजिए। लोक प्रशासन और निजी प्रशासन किस प्रकार से भिन्न है, कंपैरिजन आपको देखने को मिल जाएगा। बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो रिपीटेड रिपीटेड होते रहते हैं, रिपीट मतलब होते रहते हैं, ठीक है। तो वही क्वेश्चन पे आप ध्यान दीजिए जो जो भी हंड्रेड वन परसेंट आपसे पूछा जाता है, ठीक है। तो एक और मैंने वीडियो बना रखी है इसकी, वो नहीं तो इसकी वीडियो के लीजिए इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर एक और इसी पेपर पे मैंने वीडियो बनाई है, तो उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है, आप उसको जाके देख सकते हैं, ठीक है। सेकंड नंबर की बात करेंगे, सेकंड क्वेश्चन के बारे में, एक विषय के रूप में लोक प्रशासन उद विकास के विभिन्न चरणों की परीक्षण कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड, मानव संबंधित सिद्धांत क्या है, यह किस प्रकार वैज्ञानिक प्रबंधन सिद्धांत पर सुधार है, विवेचना कीजिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है हमारा हर्बर्ट साइमन, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको डबल टिक कर लीजिएगा, ठीक है। हर्बर्ट साइमन के निर्णय निर्माण सिद्धांत की आलोचनात्मक परीक्षण समीक्षा कीजिए। आपको क्रिटिसिज्म दिखाना है किसका, जो भी आपके हर्बर्ट साइमन है उनकी थ्योरी का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की बात करेंगे, विकास प्रशासन के प्रमुख तत्व और इसके महत्व के वर्णन करें। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। देन क्वेश्चन नंबर सिक्स है, लोक नीति क्या है, जो भी आपका क्या है, जो पब्लिक पॉलिसी है, ठीक है। पब्लिक पॉलिसी क्या है और लोक नीति के विभिन्न प्रारूपों, ठीक है। अब यहाँ पे प्रारूप का मतलब है आपके कोई बहुत सारे मॉडल्स हैं, उसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven, write an essay on public policy implementation. ये भी अगेन रिपीटेड क्वेश्चन है हमारा, लोक नीति की क्रियान्वयन पर एक निबंध लिखिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट है हमारा, जो भी क्या है शॉर्ट नोट्स है, आपको दो नोट्स आपको अटेंड करने हैं, चार आपके पास ऑप्शन मिल जाते हैं। तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन है सिग्निफिकेंस करना है किसका, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का, यानी लोक प्रशासन की महत्वता। महत्वता का मतलब है आपकी इंपॉर्टेंस, ठीक है, क्यों इतना इंपॉर्टेंट है क्या लोक प्रशासन, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा जो ऑप्शन नंबर बी है वो है main feature of classical theory of public administration administration. ये भी आपका रिपीटेड क्वेश्चन है कि लोक प्रशासन के शास्त्रीय सिद्धांत की मुख्य विशेषताओं का आ, मतलब बताइए, उसकी विवेचना कीजिए। शॉर्ट नोट्स हैं, अपने अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं, ज्यादा मत करिएगा, इसमें एक से दो शीट ही भरिएगा। उसके बाद है हमारा विकास प्रशासन में जन सहभागिता, ठीक है, जो भी पार्टिसिपेशन है आपका, people's participation in development administration की पीपल, ये जनता है हमारी जो पूरा पब्लिक है वो कितना अपना रोल निभाती है किसमें, पब्लिक की, यानी जो आपका डेवलपमेंट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है, ठीक है। उसके बाद है ऑप्शन नंबर डी लास्ट हमारा रोल ऑफ, जो क्वेश्चन नंबर डी है हमारा वो है क्या है, नीति निर्माण में नौकरशाही की भूमिका का विवेचना की है, मतलब उसकी डिटेल आपको बतानी है। तो होप सबको वीडियो पसंद आई होगी, अगर हाँ तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, देन चैनल को सब्सक्राइब एंड सपोर्ट करें। Thank you for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।